ଦୁଇ ହଜାର ବାଇଶ Uttar Pradesh ନିର୍ବାଚନର ଫଳାଫଳ ଆସିଯାଇଛି। ବହୁମତ ସହିତ BJP ସରକାର ଗଠନ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି ଏବଂ Samajbadi Party ବିରୋଧୀ ଦଳ ଭାବେ ବିଧାନସଭାରେ ରହିବ। ତେବେ ଆମ ସହିତ Lucknow ମଧ୍ୟର ବିଧାୟକ ଅଛନ୍ତି, Samajbadi Party ର ବିଧାୟକ, ଯିଏକି ଯାହାଙ୍କର ବିଜୟ ହୋଇଛି। ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ତାଙ୍କ ସହିତ କେଉଁଠି ତାଙ୍କର ଲାକୁନା ରହିଗଲା, କ'ଣ ପାଇଁ ସେମାନେ ପୁଣି ଥରେ ସରକାରକୁ ଆସିପାରିଲେ ନାହିଁ। तब तो रविदास जी, आपको तो पहले बधाई देता हूं आपके विजय के लिए। तो आपसे पहला रिएक्शन ये जानना होगा कि आप कहाँ फेल हो गए, BJP फिर से सरकार में आ गई।
हम लोग फेल नहीं हुए। Lucknow शहर में जहां का सांसद देश का रक्षा मंत्री है, हम लोगों ने उसकी विधानसभा सीट में चुनाव जीतने का काम किया है और भारतीय जनता पार्टी की यहाँ पर करारी हार हुई है। हम लोग जो है इतने बेमानी और धांधली करने के बाद भी 72 सीटें Samajbadi Party की बढ़ने का काम हुआ है विधानसभा के अंदर। तीसरी बात यह है कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त देश के हैं उनका कार्यकाल खत्म हो गया था। भारत सरकार ने उनका एक्सटेंशन करके Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव कराने तक उनका कार्यकाल बढ़ाने का काम किया। तो मुख्य चुनाव आयुक्त और पूरे चुनाव अधिकारी भाजपा की सरकार के लिए काम करने का काम कर रहे थे। 28 तारीख को हम मतगणना स्थल के बाहर मौजूद थे। हमारे को मालूम हुआ कि एक सरकारी गाड़ी स्ट्रांग रूम के पास पहुंच गई है। हम लोगों ने आवाज़ लगाई, नारेबाजी करी, तब उस गाड़ी ने भागने का प्रयास किया। हमने दौड़ा करके उस गाड़ी को पकड़ा, तब उसको देखा उसमें कि Lucknow सेंट्रल के आरओ मौजूद थे। हमने कहा कि आप गाड़ी अंदर क्यों ले गए? उनके पास जवाब नहीं था। हमने कहा हम आपकी गाड़ी तलाशी लेंगे। जब उस गाड़ी की तलाशी ली गई तो उस गाड़ी के अंदर हथौड़ा, हथौड़ी, छेनी, आरी, लोहे की राड, पेचकस, प्लास, ताले, चाबी, सील सब मौजूद था। अधिकारी वहां पर आए और उन्होंने जांच के आदेश किए। मतगणना स्थल के बाद एलईडी लगाई गई और उसके बाद जब जांच हुई तो चुनाव आयुक्त ने कहा कि Lucknow सेंट्रल का आरओ दोषी और जिम्मेदार है और तत्काल प्रभाव से उसको हटाने का काम किया। ये प्रमाण है कि भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा चुनाव में बड़े पैमाने पर धांधली और बेईमानी करके लोकतंत्र की हत्या करके चुनाव जीतने का काम किया है। और हम लोग, लेकिन जनता से हम लोग जो वादे किए थे, हमारी सरकार बनती तो हम वादे पूरे करते, और आज सरकार नहीं बनी है तो जनता की समस्याओं को लेकर के, जनता के मुद्दों को लेकर के हम सड़क से विधानसभा तक संघर्ष करने का काम करेंगे।
लेकिन सर, आप बोल रहे हैं कि उन्होंने BJP वालों ने धांधली किया, ये सब किया, गणतंत्र का हत्या हत्या किया, लेकिन योगी आदित्यनाथ बोल रहे हैं कि उन्होंने विकास की गाड़ी को आगे ले गए और उसके साथ महिलाओं के लिए, गरीबों के लिए योजना बनाई, इसीलिए उनकी जीत हुई।
देखिए, पूरे प्रदेश के अंदर हमारी कोई बहन और बेटी सुरक्षित नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी के नेता से लेकर के और पूर्व केंद्रीय गृह राज्य मंत्री तक बलात्कार करने का काम कर रहे थे। शाहजहांपुर में चिन्मयानंद जो थे, उन्होंने एक बेटी से बलात्कार किया, बेटी सुप्रीम कोर्ट तक गई, सुप्रीम कोर्ट में जांच के आदेश किए, उसके बाद मुकदमा कायम हुआ। कोई बहन और बेटी सुरक्षित नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी के विधायक कुलदीप सिंह सेंगर बलात्कार के आरोप में, हत्या के आरोप में जेल के अंदर बंद हैं। भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान केंद्रीय गृह राज्य मंत्री किसानों के ऊपर अपनी गाड़ी से जो है उनकी हत्या करने का काम कर रहे थे। तो भारतीय जनता पार्टी में झूठ बोल करके जनता को फिर से भ्रम में डाल करके चुनाव जीतने का काम किया है और मुख्य चुनाव आयुक्त की भूमिका बहुत ही संदिग्ध रही है। कहीं पर भी चुनाव निष्पक्ष नहीं हुए हैं और इसका प्रमाण ये है कि मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल खत्म होने के बाद उनको एक्सटेंशन क्यों दिया गया। तमाम अधिकारी देश के हैं जो निष्पक्ष चुनाव कराते, लेकिन केंद्र की सरकार ने मुख्य चुनाव आयुक्त का टर्म के बाद उनका कार्यकाल बढ़ाया गया और केवल Uttar Pradesh में और जो पांच राज्यों में चुनाव हो रहे थे उसको देख करके उनका एक्सटेंशन बढ़ाने का काम हुआ था। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने बेईमानी और धांधली करके चुनाव जीतने का काम किया है। जनता परिवर्तन और बदलाव करना चाहती थी। जनता चाहती थी कि अखिलेश यादव जी प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, लेकिन भाजपा ने लोकतंत्र की हत्या करने का काम किया है। हम लोग सड़क से लेकर के और विधानसभा तक, विधानसभा से लेकर के पार्लियामेंट तक जनता के मुद्दों को लेकर के संघर्ष करने का काम करेंगे।
ये तो सच है कि अभी BJP सरकार में आ गई, आप जीत नहीं पाए, सपा जीत नहीं पाई, लेकिन आपकी जीत हुई है। आपने अपने अंचल में, अपने अपने इलाके में ऐसे कौन से काम किए यहाँ की जनता ने आपको सपोर्ट किया, समर्थन दिया?
हम लोग जनता के मुद्दों को लेकर पाँच साल लगातार संघर्ष करते रहे हैं। जनता ने हमको सड़कों पर संघर्ष करते देखा है। आज से सैंतालीस साल पहले इस देश में आपातकाल लगा था। आपातकाल में लोकतंत्र की हत्या कर दी गई थी और दमन और जुल्म से सरकार चलने का काम हो रहा था। हम लोगों ने संपूर्ण क्रांति का आंदोलन किया और आपातकाल में हम बीस महीने लगातार जेल के अंदर बंद रहे और उसके बाद से आज तक ढाई सौ बार जनता के मुद्दों को लेकर के संघर्ष करते हुए हम जेल में गए हैं। जनता ने हमको सड़कों पर संघर्ष करते हुए और भाजपा की प्रदेश की जालिम सरकार ने हमारे संघर्षों को दमन से दबाने का काम किया है। जनता ने वो देखा है, इसीलिए जनता हमारे साथ खड़ी हो गई थी। जनता का सहयोग, समर्थन और जो हमको विश्वास मिला है उसके लिए हम जनता के बहुत आभारी हैं और हम जनता के उस विश्वास को पूरा करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे और मेरे घर के दरवाजे चौबीसों घंटे जनता के लिए खुले मिलेंगे।
आखिरी सवाल रहेगा आपसे कि ये तो अ- अभी तो आप मुख्य विरोधी दल रहेंगे विधानसभा में, तो ये जो हार हुई आपकी, इसकी समीक्षा की जाएगी पार्टी की तरफ से?
इसकी समीक्षा होगी और हम लोग फिर से तैयार होकर के जनता के सुख दुख में उनके मुद्दों को लेकर के मजबूती के साथ विधानसभा के अंदर विपक्ष की भूमिका निर्वाह करने का काम करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपको फिर से बधाई देता हूं। तेବେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ Samajbadi Party ନେତା ତଥା Lucknow ମଧ୍ୟର ବିଧାୟକ, ଯିଏକି ଯାହାଙ୍କର ବିଜୟ ହେଇଛି, ବିଜେପିର ଯିଏ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଥିଲେ ତାଙ୍କର ପରାଜୟ ହୋଇଛି, ସେ ସିଧାସଳଖ ଆରୋପ ଲଗାଇଛନ୍ତି ଯେ BJP ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କାମ କରିକି ବିଜୟ ବିଜୟ ହେଇଛି, କିନ୍ତୁ ସେ ଏହାର ଜବାବ ବିଧାନସଭାରେ ଦେବେ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ଲକ୍ଷ୍ନୌରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ହେମନ୍ତ ସେଠୀଙ୍କ ସହିତ ପ୍ରଦୀପ୍ତ ମହାପାତ୍ର, Argus news.